नमस्कार दोस्तों, SBI Securities के मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका हार्दिक स्वागत है। आज बात करेंगे कि कल के सेशन में क्या हुआ और आज ऐसे कौन से बड़े इवेंट्स हैं जो मार्केट के फोकस में रहेंगे। तो जो दोस्तों हमारे बाज़ार में मार्केट में जो है वो गिरावट जो लगातार बनी हुई है। कल एक अच्छी शुरुआत के बाद हमने देखा कि मार्केट में जो है दोपहर के बाद में एक कड़ी गिरावट देखने को मिली और सेंसेक्स जो है चार सौ चौवन पॉइंट नीचे जाकर के बंद हुआ है बहत्तर हज़ार चार सौ नवासी के आसपास और निफ्टी में गिरावट करीब एक सौ बावन पॉइंट की रही और ये इक्कीस हज़ार नौ सौ पंचानवे के आसपास बंद हुआ है। हालांकि मिड एंड स्मॉल कैप थोड़ा सा आउट परफॉर्म किया है फ्रंट लाइन इंडेक्स को, जहाँ पे निफ्टी मिड कैप में गिरावट लगभग आधे परसेंट की रही, वहीं पे स्मॉल कैप इंडेक्स जो है पॉजिटिव में बंद हुआ है। बात करते हैं गेनर्स लूजर्स के, जहाँ पे इन्फो जो गेनर्स रहे हैं निफ्टी में वो है Infosys, Bajaj Auto, J S W Steel, Tata Consumer Products, Adani Port और बीपीसीएल। और गिरने वाले जो शेयर्स रहे हैं Apollo Hospital, ONGC, Titan, NTPC, ITC, Doctor Reddy और सिप्ला। सेक्टोरली में बात करूँ तो यहाँ पे टेलीकॉम जो है वो एक बड़ा गेनर रहा पूरे मार्केट में। टेलीकॉम इंडेक्स इंडेक्स जो है करीब डेढ़ परसेंट ऊपर बंद हुआ, जबकि सारे बाकी के सारे इंडेक्स हैं जैसे हेल्थ केयर है या एफएमसीजी है या ऑयल एंड गैस है, ऑटो है, इन सभी में गिरावट लगभग जीरो पॉइंट एट परसेंट से सवा परसेंट के आसपास रही। मार्केट ब्रेथ जो है वो थोड़ा सा नेगेटिव था, जहाँ पे एक हज़ार आठ सौ तिरसठ कंपनियाँ एडवांसेस कैटेगरी में रजिस्टर हुई हैं, वहीं पे एक हज़ार नौ सौ चौंतीस कंपनियाँ डिक्लाइनिंग कैटेगरी में रजिस्टर हुई हैं। बात करते हैं ऐसे स्टॉक जिन्होंने नया बावन सप्ताह का हाई बनाया हुआ, तो यहाँ पे एक सौ सत्ताईस ऐसी कंपनियाँ हैं जैसे Astra Microwave Products, Aarti Limited, Cummins India, Eicher Motor, Exide Industries, GAIL, Hindustan Aeronautics Limited, ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जिन्होंने नया बावन सप्ताह छुआ, जबकि आठ ऐसी कंपनियां हैं जिन्होंने नया बावन सप्ताह लो बनाया है। एफ आई आई की सेलिंग जो है वो कंटिन्यू है। यहाँ पे एफ आई आई ने कल के सेशन में कैश मार्केट में चार हज़ार दो सौ साठ करोड़ रुपए की सेलिंग की है, जबकि डी आई आई ने दो हज़ार दो सौ पचासी करोड़ रुपए की बाइंग की है। ग्लोबल क्यूज दोस्तों आज के लिए बहुत ही नेगेटिव है। आ, कल का यूएस का बाज़ार जो है पॉजिटिव शुरुआत करने के बावजूद जो है ये रैली फिजल्ट आउट हो गई और जहाँ पे डाउ जोन्स करीब बाईस पाउंड ऊपर बंद हुआ, वहीं पे जो टेक हैवी और ब्लू चिप कंपनियां हैं वो वहाँ पे एक तेज़ गिरावट देखने को मिली है। नैस्डैक लगभग आधा परसेंट नीचे बंद हुआ है, S and P zero point two percent नीचे बंद हुआ है। आज का जो बड़ा डेवलपमेंट है, जो बड़ा क्यूज ग्लोबली जो आज प्ले आउट हो रहा है वो है मध्य पूर्व के एशिया में यानी मिडल ईस्ट कंट्री में जो वॉर है वो फिर से भड़कता हुआ दिख रहा है। कुछ ऐसे मीडिया रिपोर्ट्स आए हैं कि ईरान इजरा ईरान और कुछ ऐसे और कंट्रीज़ हैं मिडल ईस्ट में जहाँ पे बड़े तौर पे एक्सप्लोजन देखने को मिला है। तो जो जो जियोपॉलिटिकल टेंशन है वो जो है और एस्केलेट हो रहा है यहाँ पे, और ये मार्केट की सबसे बड़ी सिरदर्द या या यूँ कहें कि सबसे बड़ा जो है हेडविंड है इन द नियर टर्म में। तो एशिया बाज़ार भी जो है काफ़ी डाउन है और हमें लगता है कि एस जी एस निफ्टी को देखते हुए हमें एक गैप डाउन शुरुआत देखने को मिल सकती है। बात करते हैं कि इस जियोपॉलिटिकल टेंशन की वजह से और क्या क्या इम्पैक्ट है। तो क्रूड के दाम जो है वो चार परसेंट बढ़ करके नाइन्टी डॉलर डॉलर्स पर बैरल के ऊपर पहुंच गए, जबकि गोल्ड के दाम भी करीब लगभग दो परसेंट जो है आज बढ़ करके दो हज़ार चार सौ नौ डॉलर पर ऑन्स के आसपास जो है ट्रेड हो रहा है। तो ग्लोबल क्यूज दोस्तों बहुत ही नेगेटिव है और इसका एक प्रभाव हमारे बाज़ार पे जो है पड़ता हुआ दिख रहा है। बात करते हैं आज कौन कौन सी कंपनियां हैं जो फोकस में रहेंगी। तो दोस्तों यहाँ पे कल के सेशन में मार्केट आवर के बाद में कुछ कंपनी ने अपने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं। तो पहले बात करते हैं इन्फोसिस की। तो इन्फोसिस ने अपने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं और रेवेन्यू जो है वो उम्मीद से थोड़ा सा कम है और जो 2025 का गाइडेंस है वहाँ पे कंपनी में कंपनी ने कहा है कि एक से तीन परसेंट का कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिल सकता है, जो कि एक साल पहले जो उन्होंने कहा था फोर टू सेवन परसेंट दो हज़ार चौबीस के लिए उससे कम है। तो कंपनी ये कह रही है कि जो प्रॉब्लम्स हैं बड़े वर्टिकल्स को देखते हुए, खासकर डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग को देखते हुए, वहाँ पे क्लाइंट का रुख क्लाइंट के रुख में कोई बदलाव नहीं है और वहाँ पे प्रॉब्लम चल ही रहा है। कंपनी ने कहा है कि उनके रेवेन्यू में जो करीब एक परसेंट की जो गिरावट की वजह एक ये भी रही है कि उनका एक जो बड़ा डील है उसको उन्होंने रीनेगोशिएट किया हुआ है, तो उसकी वजह से मार्जिन और उनके सेल्स में करीब एक परसेंट का इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिला है। हालांकि जो लार्ज डील पाइपलाइन है वो काफ़ी स्ट्रांग है। इस 2024 के लिए कंपनी ने लगभग 17 या यूँ कहें कि 18 बिलियन डॉलर का लार्ज डील उनके पास अवेलेबल है। तो ये उनको उनको एक कॉन्फिडेंस दे रहा है कि 2025 में वो उम्मीद कर रहे हैं कि हम एक एक से तीन परसेंट का कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू जो है ग्रोथ वो देख सकते हैं। तो ओवरऑल नंबर थोड़ा सा जो है मिक्स है। आ, हमें लगता है कि शुरुआती अगर यहाँ पे डिक्लाइनिंग होती है स्टॉक के अंदर तो लॉन्ग टर्म की जो इन्वेस्टर्स हैं वो इसे खरीद सकते हैं। आ, बात करते हैं दूसरी कंपनी वो है एक्सेलिया सोल्यूशन। ये भी एक आईटी कंपनी है। यहाँ पे कंपनी ने अपने थर्ड क्वार्टर यानी कि जो आ, इनका जो मार्च क्वार्टर का उन्होंने अपना रिजल्ट डिक्लेयर किया हुआ है और कंपनी का जो रेवेन्यू है हालांकि लगभग पाँच परसेंट सिक्वेंशियल में बढ़त देखने को मिली है और लगभग दस परसेंट जो है वो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिला है, लेकिन उनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो करीब निन्यानवे परसेंट नीचे आई है और ये बीस लाख रुपए के आसपास की रह गई है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण तो दोस्तों ये है कि उनका जो एक्सेप्शनल गेन है, जो जो उनका एक्सेप्शनल आइटम है, जो एक्सेप्शनल एक्सपेंसेस है उनकी उसकी वजह से जो है प्रॉफिट में एक मैसिव डिक्लाइनिंग देखने को मिला है। इसके पीछे कारण है कि उन्होंने कुछ इम्पेयरमेंट किया हुआ है गुडविल का उनकी एक यूके सब्सिडरी को लेकर के, तो इस वजह से जो है कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी डिक्लाइनिंग हुआ है। हालांकि ऑपरेशनली नंबर उतना ख़राब नहीं है, लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टर अगर आप हैं तो इस स्टॉक में बने रह सकते हैं। फिर बात करते हैं बजाज ऑटो की, तो यहाँ कंपनी ने अपने फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं। उनके रेवेन्यू में उनतीस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, एबिटा में थर्टी फोर परसेंट की बढ़त देखने को मिली है और इनके प्रॉफिट में करीब पैंतीस परसेंट का बढ़त देखने को मिला है। तो ये नंबर जो है मार्केट के अनुमान के आसपास ही है, तो हमें लगता है कंपनी आगे चल के अच्छा परफॉर्म कर सकती है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने भी अपने नंबर पब्लिश किए हैं, उनके रेवेन्यू में ग्रोथ करीब पचहत्तर परसेंट और प्रॉफिट जो है करीब लगभग डबल हो चुका है इस क्वार्टर में। तो ये नंबर बहुत बढ़िया है कंपनी के लिए, उम्मीद करते हैं कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी लॉन्ग टर्म में। और H D F C life का भी नंबर जो है वो ठीक ठाक ही है। यहाँ पे जो एनुअल प्रीमियम इक्विवेलेंट है यहाँ पे एक हज़ार तेरह हज़ार दो सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का है दो हज़ार चौबीस के, जो कि फ्लैट रहा है ऑलमोस्ट। और नेट प्रीमियम में हालांकि पाँच परसेंट के बढ़त देखने को मिली है और प्रॉफिट भी ठीक ठाक ही है इस क्वार्टर का। तो ओवरऑल नंबर जो है उतना ख़राब नहीं है, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर जो है यहाँ पे बने रह सकते हैं। बात करते हैं ऐसी कंपनी जो आज अपने रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे, तो Wipro, Hindustan Zinc, Jio Finance, H D F C A M C और इलेक्ट्रॉन इंजीनियरिंग, ये कुछ ऐसी कंपनियां हैं जो अपने फोर्थ क्वार्टर के रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। बात करते हैं और कुछ कंपनियां जो आज फोकस में रहने वाली अपने न्यूज़ के दम पे, तो नेस्ले कल आपको पता होगा कि दोस्तों कल लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट डाउन था। कारण ये था कि वो कह रहे हैं कि जो कुछ ऐसे कंट्री में जो प्रोडक्ट बेचते हैं वहाँ पर शुगर कंटेंट ज़्यादा पाया गया है, तो इसलिए स्टॉक जो है थोड़ा सा नेगेटिव ट्रेंड में देखने को मिला। हालांकि कंपनी ने कहा है कि कंपनी आगे चल कर के जो है अपने प्रोडक्ट के न्यूट्रिशन, क्वालिटी और सेफ्टी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी और एक स्टैंडर्ड जो है मेंटेन रखेगी। तो ये एक न्यूट्रल इम्पैक्ट है नेस्ले के लिए। आईटीसी ने कहा है कि उन्होंने एक ब्लैज क्लीन टेक करके कंपनी है, उनको हंड्रेड परसेंट स्टेक कंपनी ने अक्वायर किया है चार सौ पचासी करोड़ रुपए में, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव होगा। इन्फोसिस ने कहा है कि वो एक जर्मन कंपनी जो कि एक इंजीनियरिंग are and D company उसको अक्वायर किया है सौ परसेंट स्टेक, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव होगा। जीएमआर एयरपोर्ट ने कहा है कि जो उनका दिल्ली, हैदराबाद और मोपा एयरपोर्ट्स है वहाँ पे पैसेंजर जो पैसेंजर की जो ट्रैफिक है उनमें बढ़त देखने को मिली है, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव है। रेल विकास निगम लिमिटेड ने कहा है कि उन्होंने एक टर्किश कंपनी के साथ में एक एमओयू साइन किया हुआ है और यहाँ पे आगे जाकर के वो जो इंफ्रा प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे इसको परस्यू करेंगे भारत में, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव है। टॉरेंट पावर पावर ने कहा है कि उन्होंने एक एसपीवी को जो है वो अक्वायर किया हुआ है जो कि 360 मेगावाट का एक नासिक में उनका प्रोजेक्ट है। तो ये थोड़ा सा उनके न्यूट्रल टू पॉजिटिव है कंपनी के लॉन्ग टर्म में। कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया ने कहा है कि उन कंपनी ने एक एमओयू साइन किया हुआ है पीएसए मेसा सप्लाई चेन के साथ में, और यहाँ पे कंपनी आगे चल करके जो है वो ऑफशोर सीमलेस और cost effective end to end logistic services को ऑफर करेगी कस्टमर को, तो ये उनके लिए लॉन्ग टर्म पॉजिटिव है। गोवा कार्बन आज फोकस में होगा। यहाँ पर कंपनी ने कहा है कि उनका जो बिलासपुर यूनिट है उसको टेम्प्रेरी उन्होंने बंद किया हुआ है मेंटेनेंस के लिए, तो ये न्यूट्रल डेवलपमेंट उनके लिए। आ, उसके अलावा महिंद्रा लाइफ स्पेस डेवलपर ने कहा है कि कंपनी ने आ, जो है 350 करोड़ रुपए के जो है वो घर बेचे हैं बेंगलुरु प्रोजेक्ट के लिए, तो ये लॉन्ग टर्म में उनके लिए पॉजिटिव है। और ये नंबर वो दो दिन में ही आया हुआ है कंपनी के लिए, तो ये लॉन्ग टर्म में जो है महिंद्रा लाइफ के लिए पॉजिटिव है। विसुवियस इंडिया ने कहा है कि कंपनी का जो विशाखापट्टनम में करीब एक एक हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट का प्लान है, यहाँ पे कंपनी अपने मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को जो बढ़ाएगी, तो लॉन्ग टर्म में उनके लिए जो है पॉजिटिव है। और फाइनली लैंडमार्क कार ने कहा कि क्वार्टर फोर के लिए जो परफॉर्मा रेवेन्यू है उनमें लगभग आठ परसेंट की बढ़त देखने को मिली है और ये बढ़कर के एक हज़ार तीन सौ ग्यारह करोड़ रुपए के आसपास पहुँच चुका है, तो ये उनके लिए जो है पॉजिटिव है शॉर्ट टू मीडियम टर्म में। बात करते हैं बल्क डील की, तो GMR power and urban infra में यहाँ पे सरस्वती कमर्शियल इंडिया ने करीब चालीस लाख शेयर खरीदे हैं चौवन रुपये छियानवे पैसे पर शेयर पे। और कॉर्पोरेट एक्शन में आज शाफर इंडिया का एक्स डिविडेंड डेट है दोस्तों। तो ये थी ऐसी कंपनियां जो आज फोकस में रहेंगी। बट जो सबसे बड़ा इवेंट आज का है, आज के सुबह में, वो है जो फ्रेश मध्य पूर्व एशियाओं में जो एशिया देशों में जो वार की जो स्थिति है वो थोड़ी सी और बिगड़ती हुई दिख रही है, या यही इम्पैक्ट जो है आज हमारे बाज़ारों में और एशिया बाज़ारों में देखा जा रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का मॉर्निंग पॉडकास्ट। हमें सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आज के सेशन की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.